दोस्तों, आज हम बनाएंगे भुनी हुई मसालेदार सूखी kathal ki sabji, जिसका स्वाद है लाजवाब। आप रोटी खाने बैठोगे, एक की जगह आप चार रोटी खाकर हटोगे अगर इस तरीके से आप kathal बनाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बना रहे हैं प्यारी सी kathal ki sabji, जो कि आपको बहुत सारे बेनिफिट देने वाली है। इसे इंग्लिश में Jackfruit के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, हर जगह पर इसका अलग नाम है। आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। दोस्तों, चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए बना लेते हैं kathal ki sabji. देखिए दोस्तों, ये है kathal. इसे आप साबुत भी मार्केट से लेकर आ सकते हैं या फिर कटा कटाया भी लेकर आ सकते हैं, क्योंकि मार्केट में अब कटा हुआ आसानी से दे देते हैं, क्योंकि काटने में इसकी बहुत झंझट होती है, इसलिए हम प्रेफर करते हैं कि कटा हुआ ही ले आए मार्केट से। दोस्तों, जब आप कटा हुआ लेकर आते हैं मार्केट से तो आपने ध्यान रखना है, जब काटे तभी आप इसको खरीदें, पहले से कटा हुआ ना खरीदें। और अगर आप इसको घर में काट रहे हैं तब भी आपने कुछ बातों का ध्यान रखना है। जब भी आप इसे काटने बैठे, इसको अच्छे से धो ले, पहले साफ कर ले और उसके बाद आपने हाथों पर तेल लगाकर ही इसको काटना है या फिर ग्लव्स वगैरह डालकर ही इसको काटें। तो ये मैंने मार्केट से कटा कटाया ले लिया था इस तरीके से और मैंने इसे धो भी लिया है। आपने काट कर भी इसको धोना है अच्छे से, दो तीन बार आप धो लें इसको। धोकर दोस्तों आपने इसका सारा पानी रिमूव कर लेना है। छलनी में डालकर रख सकते हैं आप, ताकि सारा पानी इसका रिमूव हो जाए। तो चलिए अब बनाते हैं अपना kathal. Kathal बनाने के लिए मैं इसको थोड़ा सा फ्राई करूंगी पहले। आप कढ़ाई में डाल लें दो से चार चम्मच ऑयल। सरसों के तेल में अगर आप इसको बना रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया बनती है ये वाली सब्जी। और देखिए दोस्तों, तीन से चार चम्मच मैंने ऑयल के ले लिए हैं। इसमें डालेंगे हम अपना Jackfruit kathal डालेंगे और इसे रोस्ट करना है, थोड़ी देर के लिए रोस्ट करना है, यानी पाँच से सात मिनट आपके लग जाएंगे इसको रोस्ट करते हुए। मीडियम आंच पर आपने इसको रोस्ट करना है, ज़्यादा भी ये नहीं पकेगा, बस टेन ट्वेंटी परसेंट अभी ये पक जाएगा। तो इस तरीके से आपने इसको हिलाते हिलाते रोस्ट कर लेना है। और रोस्ट करते हुए दोस्तों आपने इसमें डाल लेना है एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच देगी मिर्च पाउडर। इससे क्या होगा, आपके kathal का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इस तरीके से आपने इसको अल्ट पल्ट करते हुए फ्राई कर लेना है। ज़्यादा तेल में हम इसको फ्राई नहीं करेंगे, तो इस तरीके से आपने फ्राई कर लेना है। वैसे तो जो Jackfruit होता है kathal, काफ़ी तरीक़ों से बनाया जाता है, उबाल कर भी बनाया जाता है, बहुत सारी विधियां हैं इसकी बनाने की। आज हम दोस्तों इसे थोड़ा सा तल कर मसालेदार सब्जी बनाने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी लगने वाली है आपको। Kathal के हमारी हेल्थ को बहुत ही बढ़िया फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि जिन लोगों को दिल के रोग हैं, हार्ट से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, आप इस सब्जी को ज़रूर खाएं। आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं वो भी इससे बढ़ जाएगी। पाचन के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है।
और जिन लोगों को एनीमिया है, खून की कमी है, वो भी इस सब्जी को ज़रूर बनाकर खाएं। हड्डियों को भी ये मजबूत रखती हैं, थायराइड में भी आप इसको खा सकते हैं और मधुमेह के लिए भी बहुत ही बढ़िया है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ में आप इसका सेवन ज़रूर करें। तो काफ़ी बीमारियों में आप इसका सेवन कर सकते हैं, अपने शरीर को निरोगी रख सकते हैं इसको खाकर। तो देखिए दोस्तों, बातों बातों में ये ट्वेंटी परसेंट तक पक चुका है। देखिए मैं दबा रही हूँ, थोड़ा सा ये दब रहा है, लेकिन हम इसे बाद में भी पकाएंगे। तो चलिए अगली तैयारी कर लेते हैं। इसको तो छोड़ देते हैं हम कढ़ाई को यहीं पर गैस बंद करके। अब लेते हैं एक मिक्सी का जार। मिक्सी के जार में हम डाल रहे हैं दो कटे हुए टमाटर। ये सारा सामान आप पहले ही काट कर रख लें। ये है आठ से दस कलियां लहसुन की। लहसुन जो होती है कटहल को बहुत ही टेस्टी बना देती है। अगर आप लहसुन का प्रयोग नहीं करते तो यहाँ लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं। और डालेंगे इसमें अदरक दो से तीन इंच कलियां काट कर इस तरीके से। और इसका हमने फाइन सा पेस्ट बनाना है। इसमें पानी यूज़ ना करें क्योंकि टमाटर है, टमाटर अपना पानी अपने आप छोड़ देगा, तो अच्छे से ये पेस्ट बन जाएगा। तो पेस्ट हमारा बन चुका है, इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब करते हैं अपनी अगली तैयारी। दोस्तों आपने लेना है अब गैस पर पैन इस तरीके से, या वापस से आप वही कढ़ाई साफ करके भी ले सकते हैं, यानी कटहल दूसरे बर्तन में डालकर भी उस कढ़ाई को ले सकते हैं। मैं ले रही हूँ यहाँ पर पैन। पैन में डाल दिया है मैंने चार चम्मच ऑयल दोबारा से, और इसमें डालेंगे चार छोटी इलायची, हरी इलायची, और तीन से चार ही मैं लौंग डाल रही हूँ, यानी क्लॉस डाल रही हूँ। और थोड़ा सा टुकड़ा डालेंगे दालचीनी का, और एक तेज पत्ता डाल लेते हैं। तेज पत्ता और दालचीनी आप धोकर ही डालें। और ऊपर से डाल लेते हैं दो से तीन लाल मिर्च। लाल मिर्च भी बहुत ही सुंदर लगती है सब्जी में पड़ी हुई। अब डालेंगे इसमें एक चम्मच जीरा साबुत वाला, और एक चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। साबुत धनिया भी आप यूज़ कर सकते हैं या धनिया का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। इनको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज। प्याज मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया था पहले ही, तो इन चीज़ों को मिक्स करना है। और जैसे ही दोस्तों प्याज का कलर कुछ इस तरीके से हो जाएगा जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, तब आपने इसमें एक चीज़ डालनी है जिससे आपका कटहल बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। इस पर कोटिंग अच्छे से हो जाएगी। अब इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच बेसन। बस ज़्यादा नहीं डालना है आपने, एक चम्मच बहुत है आपके कटहल को बनाने के लिए। इससे क्या होगा, आपके जो कटहल की कोटिंग होगी ना ऊपर से, वो बहुत ही बढ़िया तरीके से होगी। तो इस तरीके से बेसन डाल दिया है और इसको कर लेते हैं मिक्स और थोड़ा सा पका लेते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हींग पाउडर और डालेंगे इसमें एक चम्मच देगी मिर्च। देगी मिर्च हमने पहले कटहल को फ्राई करते हुए भी डाली थी और अब भी डाल रहे हैं। इसको डालकर दोस्तों कलर बहुत ही बढ़िया आता है। इसमें मिर्ची वगैरह नहीं लगेगी, बस कलर के लिए हम इसको डालते हैं। अब डालेंगे वही पेस्ट जो हमने टमाटर लहसुन और अदरक का बनाया था, वो डाल लेते हैं और इसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको थोड़ा सा पकाते हैं। सिम गैस पर आप इसे पकाएं ताकि मसाले सारे अच्छे से पक जाएं, कच्चे ना रहें मसाले बिल्कुल भी। अगर आपका मसाला यहाँ पर थोड़ा बहुत नीचे लग रहा है तो आप इसमें एक दो चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। तो इसको ढककर पका लेते हैं सिम गैस पर। सिम गैस पर पकाने में दोस्तों आपके तीन से चार मिनट लग जाएंगे। अब आपने क्या करना है, ये हमारा पक चुका है अच्छे से, हमारा मसाला रेडी है। ये देखिए दोस्तों, तेल छोड़ दिया है मसाले ने। अब इस मसाले को डाल लेते हैं हम अपने Jackfruit में, कटहल में डाल लेते हैं। कटहल वाली कढ़ाई दोबारा से लें और उसमें ये डाल दें, या फिर अगर आपका पैन इतना बड़ा है इसी मसाले में आप कटहल को डाल सकते हैं। तो ये मैं डाल रही हूँ, अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद दोस्तों आपने इसमें डालना है नमक टेस्ट के अनुसार। मैं यहाँ दो से ढाई छोटा चम्मच नमक ले रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अनुसार भी नमक डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला। ज़्यादा कुछ डालने की आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि पहले ही हमने इसमें मसाले डाल दिए थे और मसाले डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। बस इसको मिक्स करना है क्योंकि दोस्तों अभी ये ट्वेंटी परसेंट ही पका था तो हमने इसको पकाना है और अगर ऐसे ही पकाएंगे बिना पानी के तो ये लग जाएगा नीचे, इसलिए अपने पैन को धोकर थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। इसमें ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है आपने क्योंकि हम इसको सूखा ही बनाएंगे, सूखा मसालेदार कटहल बनाएंगे तो इसलिए ज़्यादा पानी आपने नहीं यूज़ करना है। बस इतना पानी यूज़ करें जिसमें अच्छे से सारा पक जाए। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने पानी भी डाल दिया है। इसको ढककर पका देते हैं। दस मिनट के लिए आपने इसको पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर, ज़्यादा हाई फ्लेम ना करें। ये पक जाएगा दस मिनट के अंदर अंदर। और तीन से चार बार आपने ढक्कन को हटाकर इसको अल्ट पल्ट करते जाएं ताकि आपकी सब्जी नीचे ना लगे। दस मिनट के अंदर अंदर आपकी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, हमारा ये पानी सारा सूख चुका है। बस अब आपने, अगर आपके कटहल में थोड़ा बहुत पानी रहता है तब आपने ढक्कन को हटाकर इसको थोड़ा सा पकाना है हाई फ्लेम पर ताकि पानी सारा सूख जाए। अगर आपका पानी पहले से ही सूख जाए तब आप रहने दें इसको। बस पक चुका है हमारा कटहल। अब इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा हरा धनिया ताकि और ज़्यादा सुंदर लगे देखने में भी और खाने में भी। तो हमारा कटहल रेडी है। दोस्तों आप इस तरीके से कटहल को बनाएंगे ना, सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बनाना भी बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा झंझट नहीं है आपको बनाने में और मेहमानों को आप दे सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। इसके हमें फ़ायदे भी बहुत मिलते हैं। जैसे कि मैंने बताया, इसके हमें फ़ायदे भी बहुत सारे मिलते हैं, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो इस तरीके से आप घर पर कटहल बनाएं और इसका एंजॉय करें। बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। इस तरह से इसको बना लें। तो दोस्तों कब आप इस रेसिपी को घर में बना रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। तो चलिए सर्व कर लेते हैं इसको।
ये देखिए हमने सर्व कर लिया है। अब इस पर डाल लेते हैं थोड़ी सी धनिया की पत्ती और थोड़ी सी हरी मिर्च। तो लो जी, हमारी सब्जी बनकर रेडी है। इसे आप रोटी के साथ खा सकते हैं, पूरी के साथ खा सकते हैं, जैसे भी खाएं इंजॉय करें। तो कब बना रहे हैं दोस्तों आप इस तरह की सब्जी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।